पोल फैक्टर, न्यूस डेटलाइन पंजाब देश खास शो देविच एक होर विदान सभा हलके दी समिख्या ते तस्वीर लाएके थोड़े सामने मैं रितेश लखी हाज़रा इस तो पहला कि मैं आज लंबी विदान सभा हलके दी गालबा शुरू करा इस कॉंसिचोंसी बारे जानकारी थो नुदा मैं एब इनती जरूर करांगा कि एक बार इस चैनल न्यूस डेटलाइन पंजाम नू काइनली सब्सक्राइब जरूर करो क्योंकि आनवाले दिनादे विच रिपोर्टां जिनने व्यापक पद्दर ते कॉंप्रेहंसिव पद्दर ते हून गिया फस्वें तेजडियां बहुती रोचक जानकारियां भी इस प्लाटफॉर्म तो थोनू में लगाता दिन्दा रहांगा तो आज दी शुरूरात करने आज दी इस रिपोर्ट दी गाल करांगे जिस विच की लंबी विदान सभा हलके नू समझन दी कोशिश करनी है क्योंकि AOVVIP हलका है जिसने की बीते तकरीबन 25 साला टाई दहाके दे वक्वे दे दौरान पंजाब दे सापका मुख मंतरी प्रकास सिंग बादल नू पांच वार बैक टू बैक जित वाके पंजाब विदान सभा दे विच पेजिया है ते उना टाई दहाके यानि की 25 साला प्रकास सिंग बादल देना जड़ी फैसिनेशन है ओक कर तो शुरू हों दिए 1997 तो यह शुरू हों दिए इस तो पहला प्रकास सिंग बादल जेवें कि मैं पहला अपनी एक अलाग रिपोर्ट दे विच जिसकी मैं गिदड़ बाहा विदान सभा सीट दे चर्चा किती सी म प्रकास सिंग बादल चार बार गिदड़ बाहा सीट तो जिते उस तो बाद उन्हाने 1995 दे बाइलेक्शन दे विच अपने पती जे मनपीत बादल नूँ पहली बार गिदड़ बाहा तो बाइलेक्शन अड़वाई उत्तो जितवाया ते उस तो बाद मनपी सिंग बादल लगातार जिदड़बा है तो ही इलेक्षना जितियां 2012 तक जाता कि उन्हें अपनी अलाग पार्टी नहीं बना ली ते उस तो बाद वो बठिंडा तब्दील नहीं हो गए लेकिन प्रकास सिंह बादल दा एक टर्फ जड़ा है ओ लंबी वी थे 25 साला तो नहीं बलकी वी थे तकरीबन 1957 ते 18 साला तो रहा है अब एक बाइकॉटिड एलेक्शन सी अकाली दल ने उस विछ हिस्सा नहीं सी लिया सो कॉंग्रेस ही एक एहम तिरसी सीपिया बीएसपिया बीएज़ेपी बर गया होर पार्टिया सान सो 1992 साल चड़के 1977 तो बार लगातार अकाली दल ते अकाली दल दे विछ भी प्रकास सिंग बादल ते उना दे परिवार दा ही कोई ना कोई जी एस लंबी विदान सभा हलके तो जेतू अंदा रहा है साल 1977 दे पहला दे दौर दे विछ कदे अथों कॉंगरस ते होर पार्टियां जीतिया रही है लेकिन 1977 तो शुरू हो ऐस सिलसला पंजाब दे विछ ओ साल जथों की परकास सिंग बादल मुख मंतरी बांदे ने यह उना दे दूसरी टर्म होन दी है बताओर मुख मंतरी इस तो पहला भी बहुत ब्रीफ टर्म लेए उना नों मुख मंतरी बनाया गया था लेकिन 1977 दे विच अकाली दल दी जित होंदी है ते परकास सिंग बादल मुख मंतरी मांदेने उस वक्त बादल खुद के दरबाहे तो इलेक्शन लाड़े होंदेने लेकिन लबी सीट होते होना ने अपने पराग गुर्दास बादल नू खड़ा किता होंदा है जो की तकरीबन अठाइक हजार वोटा एथो लजान देने ते जेतू रहन देने THIS उस असीदा एलेक्शन देवीच परकाश सिंग बादल दे एक होर रिष्तेदार हर्दी पिंदर सिंग बादल जड़े हैंगे ने ओ headed एलेक्शन लाड़ेने 85 देवीच भी ओही लाड़ेने ते दोए हैं जेतू रहने ने 1980 देविच उनानों तकरीबन 33,000 वोट मिली हुंदी है ते 1985 देविच 81,000 वोट मिली हुंदी है 1992 ता इलेक्षन आन्दा उस्तो बाद राष्ट्रपती शासन दा एक लंबा चोड़ा सिलसला तो रहा हुंदा है मिनिस्ट्री देगिरन तो बाद ते उस तो बाद इलेक्षन बानवेच हुंदा है जदो की गुर्णाम सिंग अबुल खुराना कॉंग्रस देविच उनानों देविच जेत्तू रहन देने तकरीबन 25,000 टोटल वोट पोल पई हुंदी है क्योंकि 24% ता वोल जड़ी टरनाउट सी पंजाब दे इलेक्षन दा ते इस हलके देविच 25,000 चो 16,000 वोटा कॉंग्रस दा उमीद बार लाए जान दा है तो एए इलेक्षन एक तरिक के नालिक कंटेस्टिड इलेक्षन हुंदा नहीं नहीं एए पूरा दा पूरा पंजाब दा इलेक्षन एक प्रॉपरली रिप्रेजेंटेटिव इलेक्षन मन्या जा सकता है लेकिन 1997 तो बाद परकास सिंग बादल जो की अपने गिदड़बाहा हलके नो अपने पतीजे मनप्री सिंग बादल दे हवाले करके हुन लंबी तो अपना सियासी जड़ा है सफर शुरू कर रहे हुंदे ने इस हलके देविच नुमाइंद की था हलाके इस तो पहला भी परकास सिंग बादल दाही दबदबाई सीटू ते हुनदा है तो परकास सिंग बादल 1997 देविच एथों जेतू रहन दे ने उस देविच जेतू रहन दे ने 2002 दी एलेक्शन देविच कॉंग्रेस वलनों महेश इंदर सिंग बादल नों चुणके परकास सिंग बादल दा मुकावला करनली मैदान वेच उता रहे जान दा है जो की चंगी खासी गंटे देविच तकरीबन 13-14 हजार तो वद वोटा लजान दे ने इस हलके देविच परकास सिंग बादल दी एक वार फेर जित हुन दी है महेश इंदर सिंग बादल हार दे ने मेंबर परलिमेंट चुणे गई सांते MP बनन तो कुछ ही महीने बाद बहुती संदे परेहलातां विच शक परेहलातां विच उना दी मौत हो गई सी बाद दे विच उस दी वीजिरी परताल सी उसनों कई तरीके नाल रफा रफा कीता गया डिटेल्ड रिपोर्ट चैनल रितेश लखियान प्राक्ते में दिती है जगदेव सिंग खुडियां होना दा परिवार जड़ा है उस दा काफी इंफ्लूंस लंबी सी टूते हमेशा तो ही रहा है खुडियां दे परिवार देविच उना दे बेटे गुरमीद सिंग खुडियां वलो अपनी पूरी दी पूरी ताकच जड़ी है 2003 दियां बाइलेक्शन मलोट बाइलेक्शन देविच या उस तो बाद दे कई साला देविच कॉंगरस दे नाल चोकती जान दी है 1999 तो लेके 2003 दे वक्वे दोरान इस परिवार ने अधा सिम्रजी सिंग मान या फिर अपने पद्दर उत्ते ही इस हलके दे विच अपनी सियासत किती हुंदी है इलेक्शन लड़े नहीं हुंदे लेकिन 2002 तो बाद 2007 दा जड़े इलेक्शन आंदा है ते 2012 दे इलेक्शन आंदा है इना इलेक्शन आदे विच भी परकास सिंग बादल दे सामने महेश इंदर सिंग बादल नो ही खड़ा किता जानदा है किते हो 27-27,000 वोटना लजा रहे हूं देने इस हलके तो लेकिन 2007-2012 दे विच ओ 40-45,000 तो वद वोटना लजान विच गाम्याब रहन देने लेकिन इस दे बावजूद प्रकास सिंग बादल नो हरान नहीं सकते प्रकास सिंग बादल इना चोना दे विच भी जित देने लेकिन 2012 जदो मनपरीद बादल अपनी पार्टी अलग बना चुके हूंदे ने पीपल्स पार्टी ऑफ पंजाब बन चुकी हूंदी है उस वक्गुरदास बादल नो मनपरीद सिंग बादल दी पीपल्स पार्टी ऑफ पंजाब दी टिकेट उते अपने ही प्रापरकास सिंग बादल दे खिलाफ 2012 दी चोन लड़नी पहन दी है तकरीबन 1345 वोट उना नो मिल दे ने एक काफी पूर परफॉर्मेंस गुरदास बादल दी हूंदी है पीपल्स पार्टी ऑपंजाब दी हूंदी है लेकिन बादल नो कोई असर नहीं पहन दा उना दी जितता सलसिला कंटीनू रहना है ते 2017 दे बिच भी उसने कंटीनू रहना हूंदा है सिटिंग चीफ मिनिस्टर दे खिलाप चोन लडली कैप्टन अमरिंदर सिंग 2017 दे बिच एक चनोती परकास सिंग बादल दन्दे ने परकास सिंग बादल नो कोई भी फैदा आम आदमी पार्टी नो नहीं हूंदा लेकिन अमरिंदर सिंग इस दा नुकसान हूंदा है ते परकास सिंग बादल नो इस दा डिरेक्ट फैदा हूंदा है क्योंकि परकास सिंग बादल नो 6,000 तो उत्ते गोटा पाईया हूंदियाने कैपटन अमरिंदर सिंग तरताली 1,600 दे आसपास वोटा लगये हूंदेने ते जर्नेल सिंग 21,000 तो बाद वोटा ले जान देने सो स्तिती ये बन रही हूंदिये कि जे इस सीटो ते एक डिरेक्ट 1-1 फैट हूंदी ओस तिती दे बिच परकास सिंग बादल नो इक सीरियस चुनाती ये ना चुना दे बिच मिल ली सी जोकी नहीं मिल पाई ते आम आदमी पार्टी ने या फिर कैप्टन अमरिंदर सिंग ने खुद मैदान बेच उत्तर के क्योंकि महेश इंदर सिंग बादल नो भी 2012 दे बिच तकरीबन तरताली हजार वोटना ही पाईयां सी लेकिन आज 2021 दे बिच आपा जटो 2002 दी गाल कर रहे है 2002 दी चोड़ा दे बिच प्रकास सिंग बादल नो अजे तक जैस वक्त तक के रिपोर्ट बानरी ये शाय थोड़े तक के पहुंचेगी हो सगता थोड़े तक के पहुंचन तक प्रकास सिंग बादल उमीदवार एलान ना होना तो ये समझना भी शायद कुछ हफ्टें दे बाद इस दी अनाउस्मेंट होएगी अपने आविच कई सवाल खड़े कर देर वाला है क्योंकि अकाली दल दा मुख मंतरी दा चेरा कौन होएगा सुखबीर बादल दी अबिशन है कि ओ इस वक्त अकाली दल दे मुख मंतरी दे चेरे वर जोन निखर के उबर के सामने आन लेकिन परकास सिंग बादल नो इगनोर करना सौखा भी दी तो अजे तक जड़ा लंबी सीट उते परकास सिंग बादल नो अनाउस ना किता जाना कैंडिडेट कुछ सवाल खड़े कर दा क्योंकि इस तो पहला दे जिन या फिर कारण कुछ होर ने परकास सिंग बादल दे चोन लड़न दी स्थी दे विच एक संसा जड़ा है मुख मंतरी दे चेरे ली फिर शायद काली दल बीच पैदा हूंता है शायद एक फैक्टर होवे तो एक कुछ फैक्टर है गेने लेकिन जड़ा लोकल पदर ते स्थ आनक पदर ते एक बड़ी जड़ी चेंज होई है जिस कारण की परकास सिंग बादल जे खोड़न लड़न दे विच ने उननल एक बहुत बड़ा खतरा है ओ है आम आदमी पार्टी जिसने की गुर्मीद सिंग खुड़ियां ओही गुर्मीद सिंग खुड़ियां जो की इक नेक टू नेक इस इलाके दे पिंडा दे विच बहुत से सरपंचा दा दे उते जड़ा असर है ओ खुड़ियां परिवार दा है खुड़ियां परिवार नो हमेशा ही एक गेम चेंजर फैक्टर मनने जानता रहा हला कि गेम करे चेंज नहीं हुए प्रकास सिंग बादल लंबी सीट उते गुर्मीत सिंग खुड़ियां नो उतारन दे एलान तो बाद हुन इस सीट उते डिरेक्टली पहली वार साल उननीस सो उनानमे तो बाद यादि कि ओस साल जनों की बतार एक एमपी जगदेश सिंग खुड़ियां चुने जान देने उस तो तकरीबन आपा परकार सिंग बादल कुल है लेकिन इस वक्स तित्थी जड़ी है उस दे भी थोड़ा चेंज हो सकता है लेकिन कॉंग्रस दा जड़ा उमीदवार है उस उते काफी हत तक निर्बर करेगा दूसरा बड़ा फैक्टर ये भी होएगा भी बठेरे इलेक्शना दे भी चसी वे परकार सिंग बादल करके वापस आंदा है लेकिन कॉंग्रस दा जड़ा भी खड़ारी आंदा है उमीदवार जो भी एलानना जाना जाना है वो एक बहुत क्रिटिकल फैक्टर होएगा जो एक मजबूत कैंडिडेट होंदा है उना हलातना दे विच इस सीट उते फिर परकास सिंग बादल या फिर उना बोलनों जे कोई मीदवार लाया जाना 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 जो इक एज मिलंदी संभावना हमेशा रहेगी जिन्नीवी गालबात आज आपा इस रिपोर्ट दे दारे नहीं है लंबी विच उना दे कारिया विच जाके चैलेज देना है जे इस मनुरत देना लांदा है ता ओदे विच भी मदद प्रकास सिंग बादल दी ही करके जाएगा या अकाली दल दी करके जाएगा तो लंबी सीट उते फिलहाल दा पोल फेक्टर आज दा है नहीं सी आ पाइनली सब्सक्राइब जरूर करो बहुत ही रोचक इंट्रस्टिंग किस से जड़े है के पंजाम दी चोना नल जुड़े होए बहुत ही मान्यूट जड़े कटनामा है गिया ने गेम चेंजर फैक्टर लेने उन्हानों मैं इसी शोदे बिच लेके मुखातब होंगा थो सब्सक्राइब जरूर करो ते सड़े नल इस तरीक के नल जुटे रहो बहुत बहुत आनुबाद थैंक्यू सो माच